नमस्कार, बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं next9spiritual, मैं हूं आकाश। next9spiritual के खास प्रोग्राम में आज हम बात करने वाले हैं आपके घर से जुड़े हुए सीधे उपाय के बारे में, या फिर यूं कहें कि अपनी निजी ज़िंदगी के बारे में। कई बार आपने देखा होगा कि हम सोते वक्त बहुत सारी बातों का, बहुत सारी चीज़ों का ध्यान नहीं दे पाते हैं, जिसके बाद हमें दिक्कत भी ज़रूर महसूस होनी शुरू हो जाती है। तो आज हम आपको अपनी इस रिपोर्ट में बताएंगे कि आखिर सोने की कौन सी दिशा सबसे ज़्यादा शुभ मानी गई है और कौन सी दिशा में पैर और कौन सी दिशा में सर को करके सोने से क्या-क्या लाभ हमें ज़रूर मिलते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं आखिर कौन सी वो दिशा है, कौन से वो लाभ और कौन से वो नुकसान होते हैं। आपको बता दें, हमेशा याद रखें, सदा पूर्व व दक्षिण की तरफ सिर करके सोना चाहिए, ये काफ़ी ज़्यादा शुभ माना गया है। वहीं उत्तर या पश्चिम की तरफ सिर करके नहीं सोना चाहिए, इसको अशुभ रूप से देखा जाता है, इसलिए ध्यान रहे कि आप इन सब बातों का ध्यान देंगे तो ज़रूर लाभ होगा। वहीं बता दें आपको, पूर्व की तरफ सिर करके सोने से बुद्धि की बहुत ज़्यादा प्राप्ति होती है, यानी कि मानसिक रूप से आप अपने आप को काफ़ी ज़्यादा स्वस्थ महसूस कर पाते हैं और आपके जीवन में खुशहाली भी बनी रहती है। वहीं पश्चिम की तरफ सिर करके सोने से मानसिक विकार प्राप्त होते हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि उत्तर की तरफ सिर करके सोने से हानि होती है, इसलिए भूलकर भी उत्तर की तरफ सिर करके नहीं सोना चाहिए और इससे कहीं ना कहीं आयु भी क्षीण होती है, इसलिए आपको ध्यान रहे कि आप कभी भी उत्तर की तरफ सिर करके ना सोएं तो ज़्यादा बेहतर होगा। वहीं दक्षिण की तरफ सिर करके सोने से आयु में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि होती है, यानी कि आप एक संपूर्ण आयु जीते हैं और इसमें आपको लाभ भी ज़रूर होता है। वहीं हमेशा याद रहें, कभी भी दिन में नहीं सोना चाहिए, क्योंकि दिन में सोने से कई सारे रोग उत्पन्न होते हैं। इस बात की पुष्टि भी शास्त्रों में लिखी गई है कि दिन में सोने से रोग काफ़ी ज़्यादा उत्पन्न होने लगते हैं। वहीं बता दें आपको, सोने से पहले ललाट से तिलक और सिर से पुष्प का त्याग कर देना चाहिए, यानी कि अपने माथे पर तिलक लगाकर कभी भी नहीं सोना चाहिए। सबसे खास और अहम बात तो आपको ये भी बता दें कि कभी भी बांस या पलाश की लकड़ी से बने पलंग पर नहीं सोना चाहिए, इससे बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो आप अगर इन सब बातों पर, इन सब कामों पर ध्यान देते हैं तो आपको लाभ ज़रूर होगा। तो दर्शकों, आज के इस खास प्रोग्राम में बस इतना ही। हम फिर हाजिर होते हैं अन्य जानकारी के साथ, अन्य मुद्दे के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए, बने रहिए next9spiritual के साथ। नमस्कार।